Hello friends, welcome to LifeExperienceEducation. आज हम आपके साथ डिस्कस करने जा रहे हैं आरआरबी जेई के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर। ये हमारा RRB JE previous year question series का क्लास सेकंड है और इसमें हम इसके पार्ट General Awareness को आपके साथ डिस्कस करेंगे। मिशन है हमारा Railway पार एंड ये जो क्वेश्चन पेपर है आरआरबी जेई 22nd May 2019 का शिफ्ट सेकंड का ये क्वेश्चन पेपर है। तो आइए स्टार्ट करते हैं क्लास को बिना किसी देरी के क्वेश्चन नंबर फर्स्ट के साथ। Which Indian cricket ground hosted the first ever test match in India? यानी कि भारत में पहले टेस्ट मैच का आयोजन किस भारतीय क्रिकेट मैदान पर किया गया था? तो ये किया गया था बॉम्बे जिम जिमखाना, यानी कि बी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। जो टेस्ट मैच खेला गया था इंडिया में फर्स्ट एवर टेस्ट मैच, ये होस्ट किया गया था बॉम्बे जिमखाना ग्राउंड के द्वारा। तो बी हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which of the following dances is not a classical dance of India? यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य भारत का शास्त्रीय नृत्य नहीं है? तो डांस जो है मणिपुरी मणिपुर का है, उड़ीसी उड़ीसी उड़ीसा का और कुचिपुड़ी ये कहाँ का है? ये है आंध्र प्रदेश का। पर जो बुका, बुगाकू ये नहीं है कोई डांस फॉर्म, तो बी इसका हो जाएगा क्या करेक्ट आंसर। तो डांस से भी क्वेश्चन बनते हैं और कई बार पूछा गया है कुचिपुड़ी। ये तीनों ही डांस फॉर्म काफ़ी फेमस हैं और काफ़ी बार पूछे गए हैं, तो इनको आपको याद रखना है किस स्टेट में ये हैं। बी हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट है dash is the matter of substance through which sound is transmitted, यानी कि वह द्रव्य या पदार्थ जिसके माध्यम से ध्वनि संचारित होती है। तो ध्वनि संचारित होने के लिए, ध्वनि को ट्रांसमिट होने के लिए, साउंड को ट्रांसमिट होने के लिए किसी न किसी माध्यम की आवश्यकता पड़ती है, यानी कि मीडियम की ज़रूरत पड़ती है। तो डी इसका हो जाएगा क्या करेक्ट आंसर, डी हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Which of the following is true about mass and weight, यानी कि द्रव्यमान और भार, भार के बारे में निम्नलिखित में से क्या सही है? तो मास आपको पता है, मास एक स्केलर क्वांटिटी है, और वहीं बात करें वेट की, तो वेट ये जो है, भार जो है एक सदिश राशि है, वेक्टर क्वांटिटी है। मास हो जाएगा स्केलर एंड वेट हो जाएगा वेक्टर क्वांटिटी, यानी कि ए इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Noise pollution is measured in, यानी कि ध्वनि प्रदूषण डैश में मापा जाता है। तो ऑप्शन से देखें तो एम्पियर, यानी कि एम्पियर मापा जाएगा किसमें, करंट मापा जाता है एम्पियर में। ओम रेजिस्टेंस की यूनिट हो गई, रेजिस्टेंस मापा जाएगा ओम में। जूल एनर्जी या वर्क आप देख लीजिए, जूल मापा जाएगा और डेसिबल हो जाएगा, ये नॉइस जो है, नॉइस पॉल्यूशन है, ये डेसिबल में मापा जाएगा, यानी कि डी इसका हो जाएगा correct answer decibel. Question number six की तरफ चलते हैं। Which of the following banks become the third largest bank in India in April 2019, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा बैंक अप्रैल 2019 में भारत का तीसरा सबसे बड़ा बैंक बन गया है? तो 2019 की रिपोर्ट के अनुसार देखें तो फर्स्ट नंबर पर था एसबीआई बैंक, सेकंड पर है पीएनबी और थर्ड पे था कौन सा? बैंक ऑफ बड़ौदा, यानी कि डी इसका हो जाएगा correct answer, bank of Baroda third number पर था 2019 की रिपोर्ट के अनुसार। तो देखिए इससे भी क्वेश्चन बन सकता है, बैंक ऑफ बड़ौदा का अभी मर्जर हुआ है किस किस बैंक के साथ? Vijaya bank, Vijaya bank and एक और बैंक है कौन सा? देना बैंक। ये दोनों बैंक का मर्जर हुआ है बैंक ऑफ बड़ौदा में। अब बैंक ऑफ बड़ौदा के बारे में बात करें तो इसका जो फॉर्मेशन हुआ है 1908 में, 1908 में इसका फॉर्मेशन हुआ है और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? बड़ोदरा, बड़ोदरा गुजरात में है इसका हेडक्वार्टर। इसके फाउंडर के बारे में बात करें तो सयाजी राव गायकवाड़ है और अभी जो चेयरमैन है इसके हसमुख आधिया है। और एमडी एंड सीईओ के बारे में बात करें तो कौन है? संजीव, संजीव चड्डा इसके कौन है? एमडी एंड सीईओ है। तो इतना कुछ आपको इससे रिलेटेड याद रखना है। डी हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Which of the following articles deals with provision of traffic in human being and forced labour, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद मानव के दुर्व्यवहार एवं बाल बालाश्रम के प्रतिषेध से संबंधित है? तो ये जो सारे आर्टिकल दिए गए हैं, पहले तो इनके बारे में बात करते हैं। ये जो आर्टिकल है फंडामेंटल राइट्स के अंतर्गत आते हैं, फंडामेंटल राइट्स के अंतर्गत। और ये जो आर्टिकल है ये फंडामेंटल राइट्स जो है आर्टिकल 12 से 35 तक आते हैं। और ये कहाँ से लिए गए हैं? ये लिए गए हैं यूएसए के द्वारा। मौलिक अधिकार, मौलिक अधिकार लिए गए हैं कहाँ से? यूएसए से। और किस पार्ट में आते हैं ये? पार्ट थर्ड के अंतर्गत ये आते हैं। पहले तो ये हो गया। अब आर्टिकल 23 क्या बोलता है? Prohibit traffic in human beings and any kind of force labour, ये कहता है क्या? आर्टिकल 23। तो ए इसका हो जाएगा क्या? करेक्ट आंसर। इसके साथ साथ ये आर्टिकल भी हम डिस्कस कर लेते हैं क्योंकि कईयों बार इनको पूछा गया है। आर्टिकल 27 क्या बोलता है? State shall not raise any tax in the name of religion, यानी कि जो स्टेट है, कोई भी राज्य है, वो किसी भी धार्मिक नाम से कोई भी टैक्स नहीं ले सकता है। State shall not raise any tax in the name of religion.
No public money can be used for supporting of particular religion, यानी कि जो जनता का पैसा है कोई भी पर्टिकुलर धर्म के लिए खर्च नहीं किया जा सकता है। तो ये कहता है आर्टिकल 27। और आर्टिकल जो 29 एंड 20, 29 एंड 30 हैं, ये रिलेटेड है किससे? कल्चरल एंड educational राइट्स हैं, आर्टिकल 29 एंड 30। तो इतना कुछ आपको इस क्वेश्चन से रिलेटेड याद रखना है। ए हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, अनुच्छेद 23 जो कि इससे है provision of traffic in human being and force labour, A हो जाएगा करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of these blood components carries oxygen, यानी कि रक्त का इनमें से कौन सा घटक ऑक्सीजन का परिवहन करता है, यानी कि रक्त का कौन सा कंपोनेंट है जो ऑक्सीजन अपने साथ ले जाता है, तो ये ले जाता है RBC, red blood, red blood cell, यानी कि डी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। नाइन्थ क्वेश्चन है the sum of the atomic masses of all the atoms in a molecule of the substance is, यानी कि पदार्थ के एक अणु में मौजूद सभी परमाणुओं के परमाणु द्रव्यमानों के योग को क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है मॉलिक्यूलर मास, यानी कि डी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, आणविक द्रव्यमान। जो पदार्थ होगा उसके अणु में मौजूद सभी परमाणुओं के परमाणु द्रव्यमान के योग को कहा जाता है मॉलिक्यूलर मास। डी हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है what should be the minimum age to get the Rajya Sabha membership, यानी कि राज्यसभा की सदस्यता पाने के लिए न्यूनतम आयु क्या होनी चाहिए? तो न्यूनतम आयु होनी चाहिए 30 वर्ष, यानी कि सी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। इसको हमने INDIAN POLITY में जो क्वेश्चंस के थ्रू इसको कंप्लीट किया है, इसमें हमने काफ़ी डिटेल में आपको डिस्कस किया है क्वेश्चंस के थ्रू, तो आपने अभी नहीं देखे हैं तो जाकर ज़रूर देखें। 30 वर्ष होना चाहिए राज्यसभा की सदस्यता पाने के लिए न्यूनतम आयु। और वही बात करें वाइस प्रेसिडेंट और प्रेसिडेंट बनने के लिए, तो ये है 35 वर्ष, तो सी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, what is halitosis commonly known as, यानी कि हेलिटोसिस को आमतौर पर किस नाम से जाना जाता है? हेलिटोसिस यानी कि ब्रेड ब्रेथ, यानी कि सांस की दुर्गंध, इसको कहा जाता है हेलिटोसिस। तो सी हो जाएगा इसका correct answer. Question number twelfth है functional group C H O is present in which of the following, यानी कि कार्यात्मक समूह सी एच ओ निम्नलिखित में से किस में मौजूद होता है? तो देखिए इनसे भी काफ़ी क्वेश्चन बनते हैं। सी डबल ओ एच यानी कि इस टाइप से ये बनता है, यहाँ पर R C double O H, ये हो जाएगा फंक्शनल ग्रुप, ये एल्डिहाइड को प्रदर्शित करता है, यानी कि ए इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। साथ ही में बात करें कीटोन, कीटोन का क्या होगा, कीटोन का हो जाएगा सी डबल ओ, ये हो जाएगा कीटोन का सी डबल ओ, यानी कि इस टाइप से ये बन जाएगा इसका फॉर्मूला, यहाँ पर आर, यहाँ पर आर, ये एच होगा एल्डिहाइड में और दोनों आर जो होंगे ये होंगे कीटोन में। और वहीं कार्बो कार्बोक्सिलिक एसिड के बारे में बात करें तो ये होगा R C double O H. वहीं बात करें एल्कोहल का तो एल्कोहल ऑइक यानी कि ओ एच, ये इनसे भी क्वेश्चन बन सकते हैं तो इसको भी याद रखना है साथ में। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, एल्डिहाइड, ये हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है the disease caused by deficiency of protein in children is called, यानी कि बच्चों में प्रोटीन की कमी से होने वाली बीमारी को क्या कहा जाता है। तो प्रोटीन की कमी से होने वाली बीमारी को कहा जाता है बच्चों में क्वाशिको, यानी कि बी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट है which of the following can cause damage to buildings, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा इमारतों को नुकसान पहुंचा सकता है। तो जो नुकसान पहुंचाती है वो वेव्स होती हैं सुपरसोनिक विमान से उत्पन्न आघात तरंगे, यानी कि ए इसका हो जाएगा correct answer, shock waves produce by supersonic. Subsonic जो होंगी जिसका मैक नंबर लेस देन वन रहेगा, ट्रांसोनिक यानी कि इक्वल्स टू वन रहेगा ट्रांसोनिक के लिए। वहीं अपश्रब इंफ्रा राउंड तो ये नहीं करता है, और जो sound at about ten kilo hertz ये भी बहुत कम, इससे कोई डैमेज नहीं होता है। तो ए इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर, जो सुपरसोनिक विमान से उत्पन्न तरंगे होती हैं उनसे डैमेज उत्पन्न होता है, ए हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है dash is the physical quantity of the substance which is numerically equal to the resistance of a rod of that substance which is one metre long and one square metre is in cross section, यानी कि पदार्थ की भौतिक राशि है जो संख्यात्मक रूप में रूप से उसी पदार्थ से बने एक मीटर लंबे और एक मीटर अनुप्रस्थ काट वाले एक छड़ के प्रतिरोध के बराबर होती है। तो ये डेफिनेशन जो है ये हो जाएगी रेजिस्टिविटी, यानी कि रेजिस्टेंस क्या होगा, रो एल बाय ए। वहीं रेजिस्टिविटी की बात करें तो resistance into area upon length, तो ये हो जाएगा रेजिस्टिविटी यानी कि प्रतिरोधकता, तो डी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following does not belong to the plant kingdom, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा उत्पाद जगत से पादप जगत से संबंधित नहीं है। पादप जगत यानी कि यानी कि जो पेड़ होंगे ये पादप जगत से रिलेटेड होंगे, झाड़ी झाड़ ये सब पादप जगत से रिलेटेड होंगे, पर जो फंगस है, फफूंद है, ये पादप जगत से रिलेटेड नहीं है। तो बी इसका हो जाएगा क्या, करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which districts of Jharkhand in Tagore hill located, यानी कि टैगोर पहाड़ी झारखंड के किस जिले में स्थित है? तो टैगोर पहाड़ी, टैगोर हिल्स जो है ये झारखंड के रांची जिले में स्थित है, यानी कि बी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। वही बात करें तो झारखंड का कैपिटल भी क्या है, रांची ही है। बी हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a homogeneous mixture of two or more substances is known as, यानी कि दो या दो से अधिक पदार्थों के एक सजातीय मिश्रण को क्या कहा जाता है? तो ये कहा जाता है क्या, जो भी होमोजीनियस मिक्सचर होंगे, होमोजीनियस यानी कि समान सजातीय मिश्रण जो होंगे उनको कहा जाता है सॉल्यूशन, यानी कि विलयन। तो सी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the mass number of deuterium is, यानी कि ड्यूटेरियम की द्रव्यमान संख्या कितनी है? तो ये जो ड्यूटेरियम है ये जो है हाइड्रोजन का आइसोटोप है। इसके बारे में, आइसोटोप्स के बारे में बात करें तो वन एच वन ये किसका है, ये है प्रोटियम, वन एच टू ये है ड्यूटेरियम, और वन एच थ्री ये किसका है, ट्राइटियम। तो ये आपको याद रखना है कि इसके हाइड्रोजन के आइसोटोप हैं। तो मास यानी कि द्रव्यमान संख्या कितनी है ड्यूटेरियम की, तो दो है, तो ए इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, Himawari nine is a Japanese dash satellite, यानी कि हिमवारी एक जापानी डैश उपग्रह है। जो हिमवारी नाइन है जापान का है, ये एक आ, मौसम यानी कि वेदर उपग्रह है, वेदर सैटेलाइट है, यानी कि डी इस क्वेश्चन का हो जाएगा करेक्ट आंसर। और इसको कब लॉन्च किया गया था, 2016 में, 2016 में इसको लॉन्च किया गया था। अब बात करें जापान की, तो जापान का कैपिटल क्या है, टोक्यो। जापान का कैपिटल है टोक्यो, और प्राइम मिनिस्टर कौन है, योशिहिदे सुगा। ये हैं जापान के प्राइम मिनिस्टर। वहीं जापान की करेंसी भी पूछ ली जाती है, तो जापान की करेंसी क्या है, जापानी येन है करेंसी। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, जापान की करेंसी कई बार पूछी गई है। डी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर, वेदर सैटेलाइट है ये हिमाबारी नाइन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a group of similar organism which are genetically distinct and reproductively isolated is called यानी कि समान जीवों का एक समूह जो अनुवांशिक रूप से विशिष्ट एवं प्रजननात्मक रूप से विलगित होते हैं उसे क्या कहा जाता है? तो इसको कहा जाएगा स्पीसीज यानी कि प्रजाति। तो ए इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which of the following Indian states is Dal Lake situated, यानी कि डल झील भारत में, भारत के निम्न में से किस राज्य में स्थित है? तो ये स्थित है भारत के जम्मू एंड कश्मीर राज्य में, यानी कि डी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। अभी प्रेजेंट में जो RRB NTPC का एग्जाम चल रहा है उसमें भी ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, पूछा गया है डल झील कहाँ पर स्थित है, तो ये है जम्मू एंड कश्मीर में। साथ ही में जम्मू एंड कश्मीर के अब यूनियन टेरिटरी बन गया है, तो इसके लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? मनोज सिन्हा। मनोज सिन्हा है इसके लेफ्टिनेंट गवर्नर अभी प्रेजेंट टाइम पर। और बात करें हम जम्मू एंड कश्मीर का, एक पहले नेशनल पार्क था हेमिस नेशनल पार्क, और ये पहले जम्मू एंड कश्मीर में आता था, अब कहाँ पर आता है? ये लद्दाख में चला गया है। तो ये भी आपको याद रखना है, हेमिस नेशनल पार्क। ये फेमस नेशनल पार्क पूछा जाएगा क्योंकि पहले जम्मू एंड कश्मीर में पड़ता था, अब लद्दाख में चला गया है। तो डी हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, national income in India is measured in terms of, यानी कि भारत में राष्ट्रीय आय को किसके पदों में मापा जाता है? तो जो नेशनल इनकम है ये मेजर करी जाती है net national product at factor cost, यानी कि साधन लागत पर शुद्ध राष्ट्रीय उत्पाद। तो डी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, an ophthalmologist is one who treats, यानी कि ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट किसका उपचार करता है? ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट ये करता है उपचार आंख, आंख से रिलेटेड है, यानी कि आई का ये उपचार करता है, तो सी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of these is not a bone in the human body, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सी मानव शरीर में पाई जाने वाली हड्डी नहीं है? तो ये जो हैमर, एनबिल एंड स्ट्रप, ये तीनों ही जो रिलेटेड हैं ये कान की हड्डी से रिलेटेड हैं। ये मिडिल जो हैमर है ये जो मिडिल ईयर जो है इसके आसपास पाया जाता है, मिडिल ईयर। वहीं एनबिल उसे लग के जो होती है, और ये स्ट्रप यानी कि इसको एक और नाम से जाना जाता है, स्ट्रप्स नाम से भी जाना जाता है। तो जो एक्स है ये कोई भी हड्डी नहीं है मानव शरीर में, तो ए इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। और ये तीनों ही जो है ये कान से रिलेटेड हैं, यानी कि ईयर बोन ये तीनों ही हैं, तो ए हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which constellation has other names as the Big Dipper, Great Bear and Saptarishi, Saptarishi, यानी कि किस तारामंडल के अन्य नाम बिग डिपर, ग्रेट बियर और सप्तऋषि हैं।
तो ये कौन सा तारामंडल है? ये सप्त ऋषि मंडल है, यानी कि उर्षा मेजर, यानी कि सी इसका हो जाएगा correct answer. Question number twenty seventh है, which of these creatures do not have teeth, यानी कि इनमें से किस जीव के दांत नहीं होते हैं? कुत्ते, शुअर, घोड़े या फिर कछुए। तो आप सभी को पता है जो डॉग्स हैं उनमें होते हैं, शुअर हैं उनमें भी होते हैं, घोड़े हैं इनके भी दांत होते हैं, तो तीनों के इनके दांत होते हैं, पर जो कछुए होते हैं इनके दांत नहीं होते हैं। तो डी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the common name of gases and liquids, यानी कि गैसों और द्रवों का सामान्य नाम क्या है? तो इनका कॉमन नेम जो यूज़ किया जाता है रसायन, रॉल, जेल या फिर द्रव, तो ये तीनों ही नहीं है। फ्लूइड्स यानी कि फ्लूइड्स के साथ जाएंगे, द्रव इनका कॉमन नेम है, तो डी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is the process of splitting up of the heavy nucleus of a radioactive atom into smaller nuclei when bombarded with low energy neutrons, यानी कि निम्न में से कौन सी निम्न ऊर्जा वाले न्यूट्रॉनों से बमबारी करके रेडियोधर्मी परमाणु के भारी नाभिक को छोटे नाभिकों में विभाजित करने की प्रक्रिया है। तो इस प्रक्रिया को कहा जाता है नाभिकीय विखंडन। विखंडन यानी कि फिशन, न्यूक्लियर फिशन, यानी कि एक जो पार्टिकल है उससे बहुत सारे पार्टिकल में इनको तोड़ दिया जाता है, तो इसको कहा जाता है नाभिकीय विखंडन। यानी कि इसको जो एक कोई भी रॉड है, यूरेनियम थर्टी फाइव, टू थर्टी फाइव की रॉड है, उसमें यदि एक न्यूट्रॉन की एनर्जी दी जाती है तो ये तीन न्यूट्रॉन में विभाजित होता है, तीन न्यूट्रॉन में बढ़ता है और वो तीन न्यूट्रॉन फिर से तीन परमाणुओं में विभाजित होते हैं। तो इस तरीके से इस प्रक्रिया को कहा जाता है नाभिकीय विखंडन या फिर न्यूक्लियर फिजन। तो सी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the nature of bleaching powder, यानी कि ब्लीचिंग पाउडर की प्रकृति क्या है। ब्लीचिंग पाउडर का यदि हम केमिकल नाम देखें, केमिकल कंपाउंड देखें, तो ये होता है कैल्शियम हाइपोक्लोराइट, यानी कि फॉर्मूला हम देखें तो C A O C L two, ये इसका होता है केमिकल फार्मूला। इसको बोला जाता है कैल्शियम हाइपोक्लोराइट और ये एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, यानी कि ऑक्सीकारक अभिकर्मक है। तो डी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what which of the following kings was the father of Sanghmitra and Mahendra Varman, यानी कि निम्नलिखित में से कौन से राजा संघमित्रा और महेंद्र वर्मन के पिता थे।
तो हमने इनको Indian History में डिस्कस किया है क्वेश्चंस के थ्रू, इनमें हमने इसके क्वेश्चन भी किए हैं। तो महेंद्रा, महेंद्र वर्मन एंड संघमित्रा के पिता फादर कौन थे? अशोका। तो ए इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, breaking of silver bromide into silver and bromine is example of, यानी कि सिल्वर ब्रोमाइड का सिल्वर और ब्रोमीन में टूटना किसका उदाहरण है? यानी कि बात करें सिल्वर ब्रोमाइड यानी कि ए सी बी आर, इसका सिल्वर प्लस ब्रोमीन में टूटना एक एग्जाम्पल किसका रहेगा? ये डिकम्पोजिशन रिएक्शन यानी कि अपघटन अभिक्रिया का ये उदाहरण है। तो ए इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is India's first women grand master in chess, यानी कि शतरंज के खेल में भारत की पहली महिला ग्रैंड मास्टर कौन है? तो पहली महिला ग्रैंड मास्टर काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये है एस विजयलक्ष्मी, यानी कि सी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। पहली महिला ग्रैंड मास्टर इन चेस कौन है? एस विजयलक्ष्मी, सी हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, when the speed of any object exceeds the speed of sound it is said to be travelling at which speed, यानी कि जब किसी वस्तु की चाल ध्वनि की चाल से अधिक हो जाती है तो इस चाल को क्या कहा जाता है? तो चलिए इसको समझ लेते हैं थोड़ा। अभी हमने देखा था एक रेशो है, रेशो क्या है? ऑब्जेक्ट स्पीड, यानी कि किसी भी ऑब्जेक्ट की स्पीड यानी कि किसी वस्तु की चाल, और साथ में बात करें स्पीड ऑफ साउंड, तो इस अनुपात को क्या कहा जाता है? इस अनुपात को कहा जाता है स्पीड ऑफ साउंड। इस अनुपात को कहा जाता है मैक नंबर। इस अनुपात को कहा जाता है मैक नंबर। अब बात करें मैक नंबर से क्वेश्चन बनते हैं, तो मैक नंबर इस, यदि इसकी वैल्यू लेस देन वन है तो इसको कहा जाता है सबसोनिक। क्या कहा जाता है? सबसोनिक। यदि मैक नंबर की वैल्यू इक्वल्स टू वन है तो इसको कहा जाता है ट्रांसोनिक, ट्रांसोनिक। और मैक नंबर की वैल्यू ग्रेटर देन वन है, इसको कहा जाता है supersonic, supersonic. And Mach number की वैल्यू यदि ग्रेटर देन, ग्रेटर देन फाइव हो जाएगा तो इसको बोला जाएगा हाइपरसोनिक। इससे क्वेश्चन भी बनता है कभी कभार, तो इसको आपको याद रखना है। सबसोनिक, अब ट्रांसोनिक जो भी हमारे एरोप्लेन वगैरह चलते हैं ये चलते हैं ट्रांसोनिक में, और सुपरसोनिक जो भी जेट वगैरह होते हैं ये सुपरसोनिक, और बात करें जो सैटेलाइट वगैरह होती हैं ये है हाइपरसोनिक स्पीड पर ये चलती हैं। तो बात की गई है वस्तु की चाल यदि ध्वनि की चाल से अधिक है तो इस चाल को कहा जाता है क्या? इस चाल को कहा जाता है सुपरसोनिक, यानी कि सी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। मैलेकाइट।
is an ore of, यानी कि मैलाकाइट किसका एक अयस्क है? तो ये एक तो कॉपर का अयस्क है, कॉपर का ओर है यानी कि तांबे का, तो बी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is a saturated hydrocarbon, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा संतृप्त हाइड्रोकार्बन है? संतृप्त हाइड्रोकार्बन यानी कि सैचुरेटेड हाइड्रो हाइड्रोकार्बन कौन रहेंगे? जिनके पास सिंगल बॉन्ड है, सिंगल बॉन्ड है, यानी कि कौन रहेगा? मीथेन। ये इसका हो जाएगा correct answer C H four, methane, इनके पास सिंगल बॉन्ड है। तो ये जो भी जितने भी बॉन्ड होंगे सारे सिंगल बॉन्ड होंगे, तो वो कहा जाता है संतृप्त यानी कि सैचुरेटेड हाइड्रो हाइड्रोकार्बन। सी हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। What is the resultant resistance if two ohm resistors are connected in parallel, यानी कि दो ओम के प्रतिरोध यदि समांतर क्रम में जुड़े हुए हैं तो उसका परिणामी प्रतिरोध क्या होगा? तो देखिए दो ओम के रेजिस्टेंस यदि समांतर श्रेणी में यानी कि पैरेलल में कनेक्टेड हैं तो इनकी जो वैल्यू होगी वो क्या होगी? तो इनकी वैल्यू जो होगी, यदि ये पैरेलल में जुड़े हैं तो one upon R equals to होगा one upon R one plus one upon R two, यानी कि R one R two upon R one plus R two, ये हो जाएगी आर की वैल्यू। तो इसको हम कैलकुलेट करें तो आर वन हो जाएगा टू और are to भी टू हो जाएगा और साथ ही में R one plus R two ये हो जाएगा टू प्लस टू, इसकी वैल्यू आ जाएगी वन ओम, यानी कि डी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। वहीं सीरीज की बात करें तो ये सीरीज में क्या होगा, नेट जो रेजिस्टेंस होगा वो R one plus R two होगा। सीरीज की बात करें ये हो जाएगा पैरेलल के लिए। तो इससे भी क्वेश्चन बनता है, एक क्वेश्चन आता है इससे भी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, डी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है to obtain an enlarged real inverted image beyond two F after refraction by convex lenses where should the object be placed, यानी कि उत्तल लेंस द्वारा अपवर्तन के बाद टू एफ से परे एक अवधर्तिक वास्तविक उल्टा प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए वस्तु को कहाँ रखा जाना चाहिए। तो हमने ये बात आपसे फर्स्ट लेक्चर में भी की थी RRB JE के, तो उसमें हमने बताया था जो कॉनकेव लेंस होगा, कॉनकेव लेंस होगा ये बिहेव करेगा कॉन्वेक्स मिरर की तरह, और जो कॉन्वेक्स लेंस होगा ये बिहेव करेगा कॉनकेव मिरर की तरह। तो ये आपको याद रखना है, इससे आप इजीली इसको कैलकुलेट कर सकते हैं। तो अब बात करें कॉनकेव मिरर की, क्योंकि हमें फाइंड करना है कॉन्वेक्स लेंस की, जो कि एफ टू से परे रखा हुआ है, यानी कि बियॉन्ड सी रखा हुआ है। तो ये जो पोजीशन इमेज बनेगी ये सी और एफ के बीच बनेगी। तो सी इक्वल्स टू क्या होगा, टू एफ हो जाएगा, तो एफ वन और टू एफ वन के बीच ये इमेज बनेगी।
तो ए इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है which with which type of acid is the atmosphere of Venus made up of, यानी कि जो शुक्र का वायुमंडल किस अम्ल से बना है? तो ये बना हुआ है सल्फ्यूरिक एसिड, यानी कि ए करेक्ट हो जाएगा, सल्फ्यूरिक अम्ल से बना हुआ है शुक्र का वायुमंडल, ए हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है the main function of vitamin K is, यानी कि विटामिन के का मुख्य कार्य किससे संबंधित है? अब पहले तो बात करें हम विटामिन के के साइंटिफिक नेम की, ये भी पूछ लिया जाता है, इसका साइंटिफिक नेम क्या है? फाइलोक्विनोन, क्विनोन इसका साइंटिफिक नेम है। और विटामिन के बहुत ही इंपॉर्टेंट विटामिन है, ये जो ब्लड क्लॉटिंग होती है इसमें यूज़ होता है, यानी कि जो रक्त का थक्का यानी खून के जमने के लिए। तो सी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है who among the following has become the first ever captain to win hundred matches in IPL history, यानी कि निम्नलिखित में से किसने आईपीएल के इतिहास में 100 मैच जीतने वाले पहले कप्तान होने का गौरव हासिल किया है? तो ये बन गए हैं कौन? एम एस धोनी। तो सी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर, जो फर्स्ट कैप्टन है जो कि 100 मैच जीतने वाले पहले कप्तान बने हैं किसमें? आईपीएल के इतिहास में। तो सी इसका हो जाएगा correct answer M S Dhoni. Next question की तरफ बढ़ते हैं, एस्टर हैव डैश स्मेल, यानी कि जो एस्टर होता है उसमें एक गंध होती है, वो किसकी गंध होती है? तो ये जो स्मेल होती है ये फ्रूटी स्मेल, यानी कि जो फल जैसी इसमें स्मेल होती है, तो सी इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following ministries won the platinum of Web Ratna award in digital India awards 2018, यानी कि निम्नलिखित में से किस मंत्रालय ने डिजिटल इंडिया अवार्ड्स 2018 में वेब रत्न अवार्ड में प्लेटिनम खिताब जीता? तो ये अवार्ड जीता है ministry of micro small and medium ने, यानी कि सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्यम मंत्रालय ने ये अवार्ड जीता है। तो ए इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is not a multi seeded fruit, यानी कि निम्नलिखित में से कौन सा बहुजीवी फल नहीं है? तो ये तो इजी क्वेश्चन है, मल्टी सीडेड फ्रूट कौन सा नहीं है आपको बताना है। एप्पल, अनार, पपीता ये मल्टी सीडेड फ्रूट है, पर जो लीची है ये नहीं है, तो ए इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर। ये आज की सीरीज का हमारा लास्ट क्वेश्चन था। लेक्चर आपको पसंद आए तो लाइक एंड शेयर ज़रूर किया कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, और LifeExperienceEducation चैनल के साथ जुड़ने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। साथ ही में हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स है, इंस्टाग्राम, Facebook Page है, Telegram Channel है, आप हमें यहाँ पर फॉलो कर सकते हैं LifeExperienceEducation नाम से, और आप यहाँ से वीडियो की पीडीएफ को भी डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you.